Anshika और देवांश अपनी गाड़ी के सामने आए बच्चे को गाड़ी में रखकर हॉस्पिटल ले जा रहे थे। तभी रास्ते में उन्हें एक बच्ची के रोने की आवाज आई। इस पर अंशिका बोली कि उन्हें रुकना नहीं चाहिए और वो आगे बढ़ते हुए हॉस्पिटल खोजने लगे। रास्ते में उन्हें एक नदी दिखी और कुछ दुकानें भी, पर सब दुकानें बंद थीं। दुकान से कुछ ही दूरी पर उन्हें एक हॉस्पिटल दिखा, पर हॉस्पिटल के अंदर आकर उन्हें पता चला कि वो हॉस्पिटल दस सालों से बंद पड़ा हुआ है। इसके बाद वो दोनों उस बच्चे को किसी दूसरे हॉस्पिटल में ले जाने के लिए निकल पड़े।
हे, वो वो देखो, एक और किराने की दुकान।
लेकिन बंद है।
ऐसे कितनी देर घूमते रहेंगे हम?
ये गांव उतना बड़ा नहीं है। I think अगर हॉस्पिटल होगा एक और तो मिल जाएगा। Don't lose hope.
इससे अच्छा वीकेंड को घर पर ही रहते, ये सब कुछ नहीं होता।
अंशु, थोड़ा पेशेंस रखो। अच्छा, वो तुम्हारे साइड पर कुछ खुला दिखे रास्ते में।
दिखा होता तो बोल देती ना तुरंत। ऐसी सुनसान जगह में कुछ भी खुला होना बहुत बड़ी बात है।
अरे ये देखो, स्कूल लग रहा है।
हाँ, पर गाड़ी क्यों रोक दी?
देखो स्कूल का गेट खुला है, मे बी हमें यहां कोई मिल जाए।
देव, हम हॉस्पिटल ढूंढ रहे हैं, इधर स्कूल में क्या काम है हमारा?
अरे ये तो पता करना चाहिए ना कि अंदर कोई है कि नहीं।
हमें इससे क्या मतलब कि अंदर कोई है या नहीं?
अगर कोई अंदर हुआ तो शायद वो हमें अच्छे से बता पाएगा कि हॉस्पिटल कहाँ है और गांव इतना सुनसान क्यों है।
अगेन, हमें क्या मतलब इस गांव के सुनसान होने से? हॉस्पिटल के बाहर तुमने कहा था कि इसको हॉस्पिटल छोड़कर हम निकल जाएंगे, तो that is exactly what we will do. थोड़ी देर और चाहो तो हॉस्पिटल ढूंढ लेते हैं, नहीं मिला तो बच्चे को गांव में ही छोड़कर हम आगे निकल जाएंगे।
बट अंशु, तुम जरा भी क्यूरियस नहीं हो कि स्कूल खुला क्यों है और अंदर?
नहीं, मुझे बस निकलना है यहाँ से। पता नहीं तुम्हें क्या हो गया है, अपने आप को शर्लॉक होम्स समझ बैठे हो गलती से।
अजीब बात कर रही हो यार। हो सकता है कि स्कूल के अंदर कोई मदद ही मिल जाए।
और ये भी हो सकता है कि अंदर कुछ ना हो और तुम समय बर्बाद कर दो और ये बच्चा यहीं दम तोड़ दे,
तुम्हें सबसे पहले वर्स्ट केस सिनेरियो ही क्यों दिखता है?
क्योंकि इस समय तुम्हारी बेवकूफी से यही होगा अगर हम आगे नहीं बढ़े तो।
दो मिनट लगेगा अंदर जाकर देखने में, और तुम उससे ज्यादा समय झगड़ते हुए बिता दोगी वैसे भी।
झगड़ने का शौक नहीं है मुझे, पर मैं अंदर नहीं जा रही हूं। बात खत्म।
फाइन, तो मत जाओ, पर मैं जा रहा हूं।
अकेले
तुम्हें नहीं जाना, पर मैं मदद ढूंढने ही सही अंदर जाना चाहता हूं।
जो जी में आए करो।
यहां से हिलना मत, मैं अभी आया।
देखने में क्लासरूम लग रहा है, हो सकता है अंदर कोई हो। ब्लैक बोर्ड पर तो कुछ कुछ लिखा है, यानी स्कूल खाली तो नहीं पड़ा है। सवाल ये है कि लिखने वाले लोग गए तो कहां गए? अरे ये क्या, जमीन पे खाना पड़ा है। रोटी मुलायम है, सब्जी भी ताजी है, आज पकाया हुआ लग रहा है। हम्म, इसका मतलब लोग तो है, पर फिर से वही रोने की आवाज। इम्पॉसिबल, कहां से आ रही है? हेलो, कोई है? हेलो? ये आवाज तो वैसी ही लग रही है जो हमने गाड़ी में सुनी थी। आखिर है कौन ये? क्लासरूम के अंदर से आ रही है, पर क्या जाना सही रहेगा? काश अंशु की बात सुन लेता और ना आता। आखिर करूं तो क्या करूं? रुककर इस बच्ची को ढूंढूं या वापस जाऊं? God help me. Anshika, ये तो अंशिका की आवाज है। That means, oh no, सब मेरी गलती है। मुझे अंशु को मुझे अंशु को कार में अकेला छोड़ना ही नहीं चाहिए था। मती मारी गई थी जो क्यूरियोसिटी में अकेला अंदर आ गया। ऐसी क्या अर्जेंसी थी किसी पराये इंसान को बचाने में? ओ गॉड, प्लीज अंशु को कुछ मत होने देना, वरना मैं माफ नहीं कर पाऊंगा खुद को। क्यों मैंने उसकी नहीं सुनी जब वो कहती रही थी कि यहां ना रुको, खामखा मुसीबत मोल ले ली। She was right all along. Anshu, कहां हो? Anshu, where are you? Can you hear me? Anshu!
जब देवांश गाड़ी से उतरकर अकेले स्कूल के अंदर जा रहा था तो वहां उसे एक बच्ची के रोने की आवाज सुनाई दी। इससे पहले कि वो उस आवाज तक पहुंच पाता, उसे अंशिका के जोर से चिल्लाने की आवाज सुनाई दी और वो क्लासरूम के बाहर से ही वापस अपनी गाड़ी की तरफ भागा। अपनी गाड़ी के पास पहुंचने पर उसको अंशिका तो नहीं मिली, पर एक झुंड में खड़े कुछ बच्चे उसे जरूर दिखाई दिए और उन बच्चों की टोली के बीच में खड़ा था उनका सरदार, एक दस साल का बच्चा, बघीरा।
तुम लोगों ने मेरी वाइफ को देखा? यही थी, यही गाड़ी में। उसका नाम अंशिका है। उसने पीली साड़ी पहनी है, काले लंबे बाल।
अब याद आया तेरे को अपनी बीवी का। बिल्कुल बुद्धू। हाँ। <laughs> उसको तो हमने उठा लिया, अब तू क्या करेगा? बोल बोल।
क्या ये क्या मजाक है? उठा लिया मतलब? चुपचाप बता मेरी वाइफ कहाँ है?
हमें मजाक करने की आदत नहीं है। अगर अपनी वाइफ को जिंदा देखना चाहते हो ना, तो तुम्हें हमारे साथ चलना होगा। लगता है बिल्कुल दिमाग खा लिया इस बुद्धू का। बोला तो कि किडनैप कर लिया है, मतलब गाड़ी खोला, खींचा उसको और अपने पास रख लिया। समझ आया कि फिर से बोलूं?
ये क्या बदतमीजी है? तुम्हारे माँ बाप को पता है ये सब कर रहे हो तुम लोग?
<laughs> अरे गुस्सा मत हो रे, तुमको भी ले जाएंगे उसके पास, उसी तरह पकड़कर खींचकर, <laughs> same to same.
This is not funny. कहाँ है मेरी वाइफ बताओ? अंशु,
अरे क्या है रे, तुम तो वो गाना बार बार गा रहे हो, मेरी बीवी मेरी बीवी। अरे ले जा रहे हैं ना उसके पास। अच्छा, अपने आप से नहीं आओगे?
मेरे पास मत आना, मेरे पास मत आना, मैं बोल रहा हूं दूर हटो।
इतना नाटक तो हम लोग भी नहीं करते। बाप रे, इतने नखरे। उफ, अब बहुत हो गया, ले चलो इसे। अरे एक दो नहीं, दस लोग जाकर लाओ इसको। एक पैर पकड़ो, एक हाथ पकड़ो, एक कंधा पकड़ो, एक मुंडी पकड़ो। हाँ ऐसे।
छोड़ो मुझे, छोड़ो, हटो, छोड़ो।
लगता है कि तुम्हें अपनी बीवी से नहीं मिलने का है।
मैं बोल रहा हूं मेरा हाथ उठ जाएगा, मुझे मजबूर मत करो। हटो, छोड़ो मेरा पैर।
अरे दादा, मतलब हमसे इतना जोर? प्यार से बुला रहे हैं तो मजाक समझ रहे हो? तुम्हें ना तुम्हें ना प्यार से नहीं, मार से ही ले जाना पड़ेगा। मार पता है ना? भाई लोग टूट पड़ो इस पर, अब आएगा मजा।
अप, शिट, हटो, हटो मेरे ऊपर से। I can't believe ये ये हो क्या रहा है? किसने भेजा है तुम लोगों को? मेरी अंशु के साथ क्या किया है तुमने? मैं तुम्हारे साथ नहीं आने वाला किसी भी हालत में। आह, आह, जल्द से जल्द गाड़ी लेकर निकलना पड़ेगा यहां से। I hope गाड़ी खुली हो। ओ thank God, बस ये गाड़ी शुरू हो जाए। हाँ, हो गई शुरू।